Welcome back to my channel. आज हम आप लोगों के लिए चिकन फ्राई की रेसिपी लेके आए हैं, जो बिल्कुल नए तरीके से हमने बनाया है। अंदर से एकदम जूसी है, ऊपर से क्रिस्पी है और देखते ही तो दिल कर जाएगा बनाने का। इस तरीके से अगर आपको चिकन फ्राई बनाना है तो वीडियो एंड तक देखिएगा, बहुत आसान है बनाना, बहुत ही टेस्टी ये बन के तैयार होगा। चलिए हम शुरू करते हैं। एक किलो चिकन हमने ले लिया है। चिकन को इस तरीके से गहरे गहरे कट लगा लेंगे। ये लेग का पीस है, आप चाहें तो किसी भी पीसेस में बना सकते हैं। अब हम सारे में कट्स लगा लेंगे। अब इसको नमक और विनेगर के पानी में डिप करेंगे। एक बड़ा चम्मच विनेगर ले लेंगे, एक छोटा चम्मच नमक। अब इसको मिक्स कर लेंगे और सारे लेग पीस को हम इसी में डिप कर देंगे करीब पंद्रह से बीस मिनट के लिए। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूलिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करिए। अब इस तरीके से हम पंद्रह से बीस मिनट के बाद इसको हम निकाल लेंगे, वॉश नहीं करेंगे। नमक और विनेगर का टेस्ट उसमें रहना चाहिए। वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून भुना ज़ीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून चाट मसाला, टू टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, वन टीस्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करिए। अब ये एक चाय का कप दही है, यानी कि दो टेबल स्पून। ये दो टेबल स्पून बेसन है, तकरीबन quarter teaspoon food colour add करके इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। वन टीस्पून रोस्टेड कसूरी मेथी हाथों से क्रश करके हमने ऐड कर दिया है। अब ये बेसन और दही को भी मिक्स करेंगे। हाफ लेमन जूस और इस तरीके से हम ग्लव्स पहन के जो है इस तरीके से जो है मिक्स करेंगे ताकि हाथ पे कलर ना लगे। अब अच्छे से ये मिक्स हो गया है। अब 10 से 15 मिनट के लिए हम मैरिनेट करके रख देंगे। आप लोग हमें सपोर्ट करिए, आप लोगों के लिए इजी टेस्टी रेसिपी लेके हम आते रहेंगे। अभी 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। अब आपको हम फ्राई करके दिखाएंगे। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। इस तरीके से पीसेस को हम ऑयल में ऐड करेंगे और उलट पलट के पाँच से सात मिनट में ये क्रिस्पी सा फ्राई हो जाएगा। बहुत आसान है बनाना और बहुत ही फटाफट से बन के तैयार हो जाएगा। सभी को बहुत पसंद आएगा। देखते ही तो मुंह में पानी आ जाए। वीडियो को देखिए, आप इस तरीके से चिकन फ्राई बनाइए। नींबू लच्छे प्याज के साथ आप एंजॉय करिए। देखिए अच्छे से ये कुक हो चुका है, अंदर से एकदम जूसी है, ऊपर से एकदम क्रिस्पी है। इस तरह की से बनाइए, एंजॉय करिए। आपने हमारे वीडियो को देखा, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
आप लोग हमें सपोर्ट करिए, हम बहुत मेहनत आप लोगों के लिए कर रहे हैं।